यह 30 hp का टेक्सों का मोनो ब्लॉक आया था यह जल गया था और इसको हमने मशिंग दोगरा यह देखो लड़का कटिंग कर रहा है और बहुत लोगों के कमेंट्स आये थे के इसका ब्लोग डालो तो हम यह ब्लोग डाल रहे हैं और कुछ ब्लोग जो बन गए हैं उनमें हम कोर लेंट और डया नहीं दे सके हैं और आगे से जो भी हमारे ब्लोग बने हैं अ मरहें ख प्लोग बने हुए हैं अइसके बाद जो भी आईगा था हमारा दो डाया भी हम देंगे उसम्दश मेंयां चू और यह देखिए यह वायनिंग कर दिए ekuego ये भी हमने नाप निकला था, उसके बाद इसका सेट बन रहे हैं, उसके बाद इसकी हम वाइनिंग करेंगे, इसकी वाइनिंग मैंने ही की है, ये देखिए आप, ये डबल लेर वाइनिंग है, और इसका मोडल है, कम्मेंड्स आया था है उसका मोडल है TMH 49M यह देखिए इसका पीछ है 17 सिंगल पीछ है और डबल लेयर वाइनिंग है और 48 लोट है इसमें और टन्स है 6 इंटू 4 बराबर 24 इसमें साड़े सत्रा के 4 वायर है और आप 27 दो 18 भी लगा सकते हैं और यह देखिए सेपटर का भी हमने नाप निकला है और सेपटर भी बड़े हैं इसकी कटिंग हम लाश्ट में करेंगे और यह देखिए जो बीच के लेदर पेपर जो लगाया है इसको ग्रीन सीट भी बोलते हैं इसकी लंबाई हम इतनी रखते हैं ताकि यह डबल सेपटर का काम करता है और इसमें आठाठ के छे सेट बनेंगे और इसका सेट का वेट आएगा ड़ाई किलो ड़ाई किलो वेट आएगा और इसमें सिंपल कनेक्शन है सिंपल कनेक्शन है इसमें और इसका अगर कोईल नाप है तो 1000 mm है यह देखिए इसके 30 HP का मोनोब लग था इसलिए हम इसको हाथ से सेट बना रहे हैं और हमारे पास कोईल बनाने के तीन इस्टेंड है जिसमें एक काउंटर लगा हुआ है और उसमें हमने डिल DC with gear motor लगा रखिए यह देखिए आप यह 2900 RPM की motor है और यह इस प्रकार से हम माइंडिंग करते हैं और इसको हमने company बीवीसी देती है और हमने इसमें स्लोड मे नोमेक्स लगाया है और उपर हमने साथ मिल का बीवीसी लगाया है और यह देखिए इस प्रकार से हमने इसमें winding करी है क्योंकि बारिस का टाइम है ना तो monoblock थोड़ा मैंस में पानी भर रहा था तो monoblock बहुत अर्जेंट हो जाते हैं क्योंकि माइन्स का काम थोड़ा स्लो हो जाता है इसलिए बहुत अर्जेंट देना पड़ता है हमको यह लास से डल रहा है यह देखिए आप इस प्रकार से हम वाइनिंग करते हैं और आप दोस्तों आप लोगों को और भी किसी प्रकार के ब्लोग या आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो आप कमेंट्स करिए हम किस प्रकार के ब्लोग डालें इस मोनो ब्लोग की बहुत डिमांड थी, बहुत मैसेज आये थे हमारे पास तो आज हमने यह ब्लोग डाला है और इसके डेटा भी आपको दिये है ये देखिए थोड़ा शाम हो गया था तो हमने इसको बल्ब क्रेन पे बल्ब लटकाया है ये देखिए आप ये इस प्रकार से हम यू डालते हैं ये देख सकते हैं ये बल्ब भी लल्टक रहा है ये चार्जिंग बल्ब है और इसको आज ही हम पूरा कंप्लीट करेंगे और इसमें हम आपको कनेक्शन भी बताएंगे सिंपल कनेक्शन है आला कि इसमें यह देखिए लास्ट कोईल बाकी है इसमें हमने पिछ कोईले नहीं थोड़ी है हमने डाल दिया क्योंकि बहुत ज्यादा अर्जेंट हो रहा था मनोब्लोग क्योंकि वह बोल रहे थे यार हमारी माइन्स बंद हो जाएगी लेबर बेट जाएगी इसलिए हमने इसमें डाल दिया है कि यह देखिए अब इसके कनेक्शन यह हमने यह टॉप से टॉप जंपर हो गए एक से चार पर कि यह देखिए आप इसमें तीन जंपर लग जाएंगे और यह एक तीन पांच यह देखिए आप यह जंपर है और यह देखिए आप एक तीन पांच इसकी 1-1 एक साइट की लीड हो जाएगी या आप 1-1 भी बोल सकते हैं या 2-2 भी बोल सकते हैं तो सिंपल तरीका एक साइट की यह इसमें दो होल होते हैं इसलिए एक साइड यह है एक तीन पाँच लीड निकल जाएगी और एक साइड बाकी की बची तीन लीड निकल जाएगी और इस प्रकार से हम यह देखिए ब्रेजिंग तो में हम हर मोटर में ही करते हैं और ये तीन जंपर हो गए और तीनों को हमने ब्रेजिंग किया ये देख सकते हैं आप नाइट हो गई है और कल इसको हम वानिश करके और कल हम इसकी डिलेवरी भी कर देंगे ये देखिए हमारा वर्क ये हमने एक साइट बंदा कर दिये देख सकते हैं हमारी पनीशिंग यह देखिए यह पूरी कंप्लीट बंदई हो गई है और उसके बाद यह फिटिंग करके और हम फैन और फैन कवर हम बाद में लगाते हैं क्योंकि यह बाई चांस किसी प्रकार कारण वर्ष अगर खोलना पड़ता है तो वापस फैन और फैन कवर निकालना पड़ता है और यह देखिए हम नए लग सब मोटर में लग ब्रेजिंग करते हैं क्योंकि हम डायरेक वायर निकालते हैं अगर ओटो केबल या कोई भी केबल निकालेंगे तो हम क्लेम कर सकते हैं उसमें और कंप्लीट फिट करने के बाद यह देखि आप इसके नो लोड एंपियर